साथियों, देश के किसानों के कल्यान की दिशा में, कुरुशी सुधारों की दिशा में, कल देश के लिए बहुती महत्पपुन दिन था, कल विश्व कर्मा जेनती के दिन, लोकसभा में, आइतिहासिक कृषी सुधार विधायक पारित किये गए हैं, इन विधायकों ने हमारे अन्दाता किसानों को अनेक बंदनों से मुक्ति दिलाई हैं, आजादी के बाद किसानों को किसानी में एक नई आजादी देने का काम हुआ है, इन सुधारों से किसानों को अपनी उपज बेचने में और जादा विकल्प मिलेंगे और जादा अवसर मिलेंगे, मैं देश भर के किसानों को इन विधायकों के पारिद होने पर बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ, किसानों और गरहा के बीच जो बिचोलिये होते हैं, जो किसानों की कमाई का बड़ा हिस्सा खुद ले लेते हैं, उनसे बचाने के लिए विधायक लाये जाने बहुत आवशक थे। ये विधायक किसानों के लिए रक्षा कवज बन करके आये हैं, लेकिन कुछ लोग जो लोग दसकों तक देश में शासन करते रहे हैं, सत्ता में रहे हैं, देश पर राज किया हैं, वो लोग किसानों को इस विशय पर ब्रमीत करने की कोशिश कर रहे हैं, किसानों से जूट बोल रहे हैं, साथ क्यों, चुनाव के समय किसानों को लुभाने के लिए बड़ी-बड़ी बाते करते थे, लिखीत में करते थे, अपने गोशना पत्र में डालते थे, और चुनाव के बाद भूल जाते थे, और आज जब वही चीजे, जो इतने दसकों तक देश में राज करने वाले लोगों के मैनिफेस्टों में है, वही चीजे भारतिय जनता पार्टी एंडिये सरकार कर रही हैं, किसानों को समर्पित हमारी ये सरकार कर रही हैं, तो ये भाती-भाती के ब्रह्म फेला रहे हैं, जीस APMC Act को लेकर अब ये लोग राज नीती कर रहे हैं, एग्रिकल्चर मार्केट के प्रावधानों में बडलाव का विरोत कर रहे हैं, उसी बडलाव की बात इन लोगों ने अपने गोशना पत्र में भी लिखी थी, लेकिन अब जब NDA सरकार ने ये बडलाव कर दिया है, तो ये लोग इसका विरोत करने पर, जूट फैलाने पर, ब्रह्म फैलाने पर उतर आये हैं, सिर्फ विरोत के लिए विरोत करने का ये एक, एक के बाद एक अने गुधारण सामने आ रहे हैं, लेकिन ये लोग ये भूल रहे हैं कि देश का किसान कितना जागरत हैं, वो ये देख रहा हैं कि कुछ लोगों को किसानों को मिल रहे, नए अवसर उनको पसंद नहीं आ रहे हैं, देश का किसान ये देख रहा है कि वो कौन से लोग हैं जो बिचौलियों के साथ खड़े हैं। साथ ये लोग MSP को लेकर बड़ी-बड़ी बाते करते थे, लेकिन कभी अपना वाइदा पूरा नहीं किया, किसानों से किया ये वाइदा, अगर पूरा किसी ने किया है, तो भाजपा NDA की वर्तमान सरकार ने पूरा किया है। अब ये दूस प्रचार किया जा रहा है, कि सरकार के द्वारा किसानों को MSP का लाप नहीं दिया जाएगा। ये भी मनगरंद बाते कही जा रही हैं, कि किसानों से धान, गेहु, उत्यादी की खरीद सरकार द्वारा नहीं की जाएगी। ये सरासर जूट है, गलत है, किसानों के साथ धोका है। हमारी सरकार किसानों को MSP के माध्यम से उचीत मुल्य दिलाने के लिए प्रतिवद्ध है, पहले भी थे, आज भी है, आगे भी रहेंगे, सरकारी खरीद भी पहले की तरह जारी रहेगी। कि कोई भी व्यक्ति, अपना उत्पादर, जो भी वो पैदा करता है, दुनिया में कहीं भी बेज सकता है, जहां चाहे वहां बेज सकता है। अगर वो कपड़ा बनाता है, जहां चाहे बेज सकता है, वो बरतन बनाता है, कहीं पर भी बेज सकता है। वो जूते बनाता है, कहीं पर भी बेज सकता है। लेकिन एक मात्र केवल मेरे किसान भाई बहनों को इन अधिकारों से बंचित रखा गया था, मजबूर किया गया था, अम नए प्रावदान लागू होने के कारण, किसान अपनी फसल वो देश के किसी भी बाचार में अपनी मन चाही कीमत पर बेच सकेगा। यह हमारे कॉपरेटिव्स, कुशित पातक संग, एपियोस और बिहार में चलने वाले जीवी का जैसे महिला स्वयम सहायता समों के लिए एक सुनहरा अवसर लेकर आया है। साथियों, नितिश जी भी इस कारकम में मौझूद है, वो भली भाती समझते हैं, कि APMC Act से किसानों का क्या-क्या नुक्सान होता रहा है। यही वज़य है कि बिहार का मुख्यमंत्री बनने के बाद, अपने शुरुवाती वर्सों में ही नितिश जी ने बिहार में इस कानून को हटा दिया था। जो काम कभी बिहार ने करके दिखाया था, आज देश उस रास्ते पर चल पड़ा है।